दोस्तों, आप अपने computer को एक Hosting computer या एक Hosting server बना सकते हो। एक प्रोफेशनल ब्लॉग या website बनाने के लिए domain name के साथ साथ Hosting server भी बहुत जरूरी होता है। डोमेन आपके website का नाम होता है और Hosting में आपके website का डेटा स्टोर रहता है। डोमेन और Hosting क्या है ये ऑलरेडी मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। और आज जानेंगे कैसे अपने लैपटॉप या computer को एक server बना के अपने website को Internet पे पब्लिश किया जाता है, वो भी बिल्कुल फ्री में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजदीप मिश्रा और मैं आप सबका स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल website guide Hindi में, जहां पे आपको हर रोज website रिलेटेड कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा। दोस्तों, video शुरू करने से पहले आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद साइड में जो बेल आइकॉन है उस पर क्लिक करके अगर आप ऑल नोटिफिकेशन को एनेबल कर देते हो तो जब भी इस चैनल पे मैं कोई नया video अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। एक प्रोफेशनल ब्लॉग या website बनाने के लिए आपको डोमेन और Hosting परचेज करना पड़ता है, जिसके लिए आपको पैसे खर्च करने पड़ेंगे। बट अगर आप एक स्टूडेंट हो, आप सीखना चाहते हो website कैसे बनाते हैं और website में कैसे काम करते हैं, तो आपको डोमेन और Hosting बाय करने का कोई जरूरत नहीं है। फ्री में कहां से डोमेन लेना है और फ्री में कैसे अपने computer को ही एक Hosting server बनाना है, वो आज मैं आपको सिखाऊंगा इस video में। और इसके लिए हम यूज करेंगे Xampp एंड Packetriot का। Xampp एक local server है जो Hosting को मिमिक करता है और आपके computer को एक localhost या Hosting server बना देता है। और Packetriot आपके localhost और Internet के बीच में एक सिक्योर टनल क्रिएट करता है, जिससे आप अपने localhost में बने website को Internet पे पब्लिश कर सकते हो और फिर दुनिया के किसी भी कोने में बैठा इंसान आपके website को Internet पे देख पाएगा। दोस्तों, अगर आप एक स्टूडेंट हो, website development कैसे करते हैं या WordPress में काम कैसे करते हैं, WordPress को यूज कैसे करना है, ये सब अगर आपको सीखना है तो आप इस video में बताए गए आगे प्रोसेस को फॉलो कर सकते हो। बट अगर आप एक ब्लॉग या website बनाना चाहते हो उससे ऑनलाइन इनकम जनरेट करने के लिए, तो ये video आपके लिए नहीं है। localhost के क्या-क्या नुकसान है ये मैंने अपने लास्ट video में बताया था। ये वाला video है, एक बार जरूर देख लेना। लिंक आपको ऊपर आई बटन में और video के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Website या फिर ब्लॉग बना के उससे इनकम जनरेट करने के लिए आपको आज नहीं तो कल डोमेन और Hosting परचेज करना ही पड़ेगा। बेस्ट डोमेन एंड Hosting सबसे चीपेस्ट प्राइस में कहां से आप बाय कर सकते हो और कैसे बाय करना है ये मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियोस में बताऊंगा। तो चलिए जान लेते हैं Xampp का यूज करके अपने computer को ही एक Hosting बना के उसमें WordPress को इंस्टॉल करके एक website कैसे बनाते हैं और फिर उस website को Packetriot से कैसे Internet पे पब्लिश किया जाता है।
सो, सबसे पहले हमें Xampp server को अपने PC में डाउनलोड एंड इंस्टॉल करना पड़ेगा। Xampp को डाउनलोड करने के लिए आपको इस website में आना होगा। Website का लिंक आप यहाँ देख सकते हो। लिंक आपको video के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। या डाउनलोड बटन के साइड में डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम सिलेक्ट करने का ऑप्शन है। मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम है विंडोज़, तो मैं यह विंडोज़ को सिलेक्ट करता हूँ। आपका जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम है आप सिलेक्ट कर लेना। आगे का प्रोसेस सिमिलर होने वाला है। ऑपरेटिंग सिस्टम सिलेक्ट करते ही Xampp डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। अगर ऑटोमेटिकली डाउनलोड शुरू नहीं होता है तो यहाँ पे क्लिक here button पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। डाउनलोड कंप्लीट होते ही आपको Xampp सेटअप फाइल के ऊपर क्लिक करके Xampp को अपने PC में इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉलेशन प्रोसेस सिंपल है, आपको बस नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते जाना है। बाकी यहाँ कुछ भी चेंज ना करे तो अच्छा।
इंस्टॉलेशन कंप्लीट होते ही Xampp कंट्रोल पैनल ओपन होगा। यहाँ आपको अलग अलग सर्विसेज देखने को मिलेंगे। इन्हीं में से आपको Apache एंड MySQL को स्टार्ट कर देना है। स्टार्ट होते ही यहाँ Apache एंड MySQL का डिफॉल्ट पोर्ट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। Apache ठीक से काम कर रहा है या नहीं ये चेक करने के लिए आपको अपने वेब ब्राउजर में localhost टाइप करके एंटर प्रेस करना है। अगर Apache का ये डिफॉल्ट पेज ओपन हो जाता है तो सब कुछ सही है। अभी आपको WordPress डॉट ओ आर जी में जाना है और यहाँ पे WordPress को डाउनलोड करना है। गेट WordPress बटन पे क्लिक करने के बाद आपको डाउनलोड बटन देखने को मिल जाएगा। WordPress के फाइल जिप फॉर्मेट में डाउनलोड होगा। आपको फाइल्स को एक्सट्रैक्ट करना है और इसके लिए बहुत सारे फ्री सॉफ्टवेयर्स आते हैं। मैं यहाँ पे WinRAR सॉफ्टवेयर का यूज़ कर रहा हूँ। अभी आपको WordPress इंस्टॉल करना है, पर उससे पहले आपको डेटाबेस सेटअप करना है ताकि WordPress उस डेटाबेस को यूज़ कर सके। और इसके लिए आपको localhost के डैशबोर्ड में आना है। यहाँ पे टॉप राइट साइड में PHP माई एडमिन का बटन आपको देखने को मिलेगा। इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही एडमिन कंसोल ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको WordPress के लिए एक डेटाबेस क्रिएट करना है ताकि हम WordPress को इंस्टॉल कर सके। सो आपको यहाँ पे न्यू पे क्लिक करना है, फिर डेटाबेस का एक नाम देना है। मैं यहाँ पे WordPress DB नाम रखता हूँ। वैसे आप अपने हिसाब से कुछ भी नाम यहाँ पे रख सकते हो। और फिर क्रिएट बटन पे क्लिक करते ही डेटाबेस क्रिएट हो जाएगा। डेटाबेस क्रिएट हो गया है। अभी आपको यूजर अकाउंट भी बनाना पड़ेगा। इसके लिए यहाँ पे प्रिविलेजेस पे क्लिक करना है, फिर यहाँ ऐड यूजर अकाउंट पे क्लिक करना है, फिर यहाँ एक यूजर नेम एंड पासवर्ड देना है। मेक श्योर कि यहाँ पे grant all privileges on databases का ये जो चेकबॉक्स है ये चेक रहे। देन आपको नीचे गो बटन पे क्लिक करना है और आपका यूजर अकाउंट बन जाएगा। अभी आपको Apache सर्वर में WordPress को इंस्टॉल करना है। इसके लिए आपको WordPress के फाइल्स को कॉपी करना है। ये वही फाइल्स है जो हमने WordPress डॉट ओ आर जी से जिप फॉर्मेट में डाउनलोड किया था। ये सभी फाइल्स WordPress नाम के एक फोल्डर में है, तो मैं इसी फोल्डर को कॉपी कर लेता हूँ। फोल्डर के ऊपर राइट क्लिक करके कॉपी बटन पे क्लिक करके आप कॉपी कर सकते हो या फिर कंट्रोल प्लस सी बटन पे प्रेस करके आप कॉपी कर सकते हो। कंट्रोल प्लस सी कॉपी का कीबोर्ड शॉर्टकट है। अभी इस फोल्डर को हमें वहां पे पेस्ट करना है जहां पे Xampp इंस्टॉल्ड है। तो in my case local disk C में Xampp इंस्टॉल्ड है। Xampp फोल्डर के अंदर आपको एच टी डॉक्स नाम के एक फोल्डर को फाइंड करना है। इस फोल्डर के अंदर आपको जाना है और यहाँ पे आपको WordPress फोल्डर को पेस्ट कर देना है। पेस्ट का कीबोर्ड शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस we. ये काम होने के बाद आपको अपने ब्राउजर में जाना है और टाइप करना है localhost slash WordPress. Enter press करते ही WordPress का इंस्टॉलेशन पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे लैंग्वेज सिलेक्ट करने के बाद कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है और फिर लेट्स गो बटन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको डेटाबेस को कॉन्फ़िगर करना है। जो डेटाबेस आपने बनाया था उस डेटाबेस का नाम यहाँ पे डालना है और फिर जो यूजर अकाउंट आपने बनाया था उस यूजर अकाउंट एंड पासवर्ड को आपको यहाँ पे देना है। फिर यहाँ सबमिट बटन पे क्लिक करना है और फिर रन द इंस्टॉलेशन के बटन पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपके वेबसाइट के डिटेल्स पूछे जाएंगे, जैसे कि आप अपने वेबसाइट का टाइटल क्या रखना चाहते हो, आपके WordPress डैशबोर्ड का यूजर नेम और पासवर्ड क्या होगा, ये सब। तो मैं यहाँ पे टाइटल में अपना खुद का नाम रख देता हूँ राजदीप मिश्रा और एक ऐसा user name and password set करता हूँ जो मैं याद रख सकूँ।
अपना ईमेल आईडी यहाँ पे डालता हूँ। अभी install WordPress के बटन पे क्लिक करते ही इंस्टॉलेशन शुरू हो जाएगा और कुछ ही सेकंड्स में WordPress इंस्टॉल हो जाएगा। WordPress इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पे WordPress डैशबोर्ड में लॉगिन होने के लिए लॉगिन बटन शो करेगा। आपको लॉगिन बटन पे क्लिक करना है और जो भी यूज़र नेम एंड पासवर्ड आपने अभी अभी WordPress डैशबोर्ड के लिए सेट किया है, उस यूज़र नेम एंड पासवर्ड को यहाँ पे दे के लॉगिन कर लेना है। So this is your WordPress dashboard और ये आपका डिफ़ॉल्ट WordPress website है, जो अभी देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, बट इसी वेबसाइट को कस्टमाइज करके एक प्रोफेशनल वेबसाइट कैसे बनाते हैं ये हम अपने आने वाले वीडियोस में ज़रूर सीखेंगे। पर अभी के लिए आपने अपना खुद का वेबसाइट बना लिया है। मुझे याद है जब मैं WordPress सीख रहा था और पहली बार इस WordPress डैशबोर्ड को देखा था तो मुझे ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड लगा था। मुझे लगा था WordPress मेरे बस की बात नहीं है, बट ट्रस्ट मी फ्रेंड्स, ये बहुत ही ईजी है और बहुत जल्द इस चैनल पे आने वाले वीडियोस को देख के आप WordPress डैशबोर्ड का यूज़ पूरा सीख जाओगे। ये मेरा प्रॉमिस है आप सभी से। चलिए एक चीज़ मैं आपको अभी सिखा देता हूँ। वेबसाइट का थीम चेंज करके हम वेबसाइट को दिखने में अच्छा बनाएंगे। इसके लिए आपको अपीयरेंस के अंदर थीम्स में जाना होगा। ऐड न्यू के बटन पे क्लिक करते ही हज़ारों थीम्स आपके सामने आ जाएंगे। इनमें से किसी भी थीम को आप इंस्टॉल एंड एक्टिवेट करके अपने वेबसाइट का डिज़ाइन चेंज कर सकते हो। थीम को भी आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो। अभी इस वेबसाइट में इमेजेस, पेजेस, मेनूज कुछ भी नहीं है, इसलिए ये अभी आपको खाली खाली दिख रहा है। आगे आने वाले ट्यूटोरियल्स में हम बहुत ही अच्छे अच्छे वेबसाइट डिजाइन करना सीखेंगे। तो वेबसाइट हमारा बन चुका है, पर अभी वो localhost में है, यानी सिर्फ मैं अपने computer से ही इस वेबसाइट को ओपन कर सकता हूँ और देख सकता हूँ। अभी हम packetriot का यूज़ करके अपने वेबसाइट को Internet पे लेके जाएंगे। packetriot आपके localhost और Internet के बीच में एक सिक्योर टनल क्रिएट करता है ताकि आप सिक्योरली localhost में बने अपने वेबसाइट को Internet पे पब्लिश कर सको। सो एट फर्स्ट आपको packetriot के वेबसाइट में जाना है। यूआरएल आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन पे मिल जाएगा और फिर आपको ज्वाइन फ्री बटन पे क्लिक करके packetriot में अपना एक फ्री अकाउंट बना लेना है। लॉगिन करने के बाद आप packetriot के डैशबोर्ड में आ जाओगे, जो कि दिखने में कुछ ऐसा है। यहाँ ऊपर आपको डाउनलोड्स पे क्लिक करना है और अपने ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से packetriot को डाउनलोड कर लेना है। मैं यहाँ packetriot फॉर विंडोज 64 बिट को डाउनलोड कर रहा हूँ। अभी आपको डाउनलोडेड packetriot जिप फाइल को एक्सट्रैक्ट करना है विन आर ए आर का यूज़ करके। So this is our packetriot E X E file. अभी मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इस डायरेक्टरी को पाथ वेरिएबल्स में ऐड कर ले ताकि आप इस टूल को किसी भी डायरेक्टरी से एक्सेस कर पाओ। इसके लिए आपको इस पाथ को सिलेक्ट करके कॉपी करना है बाय प्रेसिंग कंट्रोल प्लस सी। अब स्टार्ट मेनू के सर्च बार में आपको एनवायरनमेंट वेरिएबल्स लिख के सर्च कर लेना है। एक पॉपअप ओपन होगा, यहाँ पे एनवायरनमेंट वेरिएबल्स में क्लिक करना है। यूजर वेरिएबल के अंदर पाथ के ऊपर आपको डबल क्लिक करना है और न्यू बटन पे क्लिक करके कॉपी किया हुआ पाथ को आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। Now click on okay, okay and okay again. अभी आपको अपने computer में सीएमडी को ओपन करना है और यहाँ पे टाइप करें pktriot.exe। Enter button पे क्लिक करते ही यूजेज इंस्ट्रक्शंस आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। सो यहाँ सबसे पहले packetriot को आपको कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा और इसके लिए आपको टाइप करना होगा pktriot.exe space configure. Enter press करते ही कॉन्फ़िगरेशन फाइल का पाथ शो होगा, इसको आपको सिलेक्ट करना है। अभी आपको यहाँ अपना लॉगिन डिटेल्स फिल करना है, आपको अपना वो ईमेल एंड पासवर्ड एंटर करना है जिससे आपने packetriot में अपना अकाउंट बनाया था। ऑथेंटिकेट होने के बाद आपको अपना सर्वर लोकेशन सिलेक्ट करना होगा एंड दैट्स ऑल। कॉन्फ़िगरेशन आपका कंप्लीट हो चुका है। यहाँ आपको अपना होस्ट नेम शो हो रहा है जो ओनली आपको असाइन किया गया है और ये आगे हमारा काम आएगा। अभी आपको packetriot के टनल नेम को चेंज करना है, जिसके लिए मैं यहाँ पे टाइप कर रहा हूँ pktriot.exe space edit space dash dash name. अभी कोटेशन के अंदर जो भी नाम आप अपने टनल का रखना चाहते हो वो नाम यहाँ पे लिख दीजिए। मैं यहाँ पे राजदीप अंडरस्कोर टनल रख रहा हूँ and press enter. That's it, tunnel name यहाँ पे चेंज हो गया है। टनल नेम चेंज हुआ है या नहीं, ये अगर आपको चेक करना है तो packetriot के डैशबोर्ड में जाइए, यहाँ पे टनल्स बटन पे क्लिक करें, यहाँ पे आपको टनल नेम शो होगा और साथ ही आपका जो होस्ट नेम है वो भी शो होगा। अभी आपके localhost में बने वेबसाइट को Internet में पब्लिश करने के लिए आपको packetriot में HTTP को ऐड करना होगा और इसके लिए आपको एक कमांड टाइप करना है pktriot.exe space tunnel space HTTP space add space dash dash domain space आपका जो होस्ट नेम है उस होस्ट नेम को आपको यहाँ से कॉपी करना है एंड यहाँ पे पेस्ट करना है space dash dash destination space localhost space dash dash H T T P space आपका जो पोर्ट नंबर है एपाची का, यहाँ पे आप देख सकते हो एपाची का जो बाय डिफ़ॉल्ट पोर्ट नंबर है वो 80 है, तो 80 यहाँ पे मैंने डाला है space dash dash let's encrypt. अभी आप जैसे ही एंटर प्रेस करोगे तो यहाँ पे लिखा आ जाएगा H T T P traffic rule edit. अभी आपको टाइप करना है pktriot.exe space info. तो अभी आप यहाँ पे देख पाओगे आपका जो होस्ट नेम है यानी जो आपका डोमेन है उसमें HTTP service add हो चुका है। अब packetriot को स्टार्ट करने के लिए टाइप करें packetriot.exe space start. Enter press करते ही कुछ ही सेकंड्स में packetriot स्टार्ट हो जाएगा। अभी आप अपने होस्ट नेम को कॉपी करके किसी भी ब्राउजर पे पेस्ट करके ओपन करिए, एपाची का ये डिफॉल्ट पेज आएगा। सो आपका localhost Internet पे पब्लिश हो गया है। किसी भी डिवाइस में आप इस होस्ट नेम को ओपन करके चेक कर सकते हो। अभी अपने वेबसाइट को ओपन करने के लिए होस्ट नेम के बाद स्लैश WordPress टाइप करके एंटर प्रेस करें।
पहली बार ओपन होने में वेबसाइट कुछ सेकंड्स का टाइम लेगा, बट नेक्स्ट टाइम से वेबसाइट बहुत जल्द लोड हो जाएगा। होस्ट नेम ही आपका domain name है जो packetriot ने प्रोवाइड किया है, पर आप चाहो तो आपका खुद का एक कस्टम domain name भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। जैसे कि अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पे राजदीप मिश्रा डॉट कॉम को मैं एज अ डोमेन यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ। कैसे कस्टम डोमेन ऐड किया जाता है अगर आपको जानना है तो विजिट करें राजदीप मिश्रा डॉट कॉम। आज आपने जाना कैसे अपने computer को एक सर्वर बना के अपने वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री में। Next video में आप जानोगे एक कस्टम डोमेन कैसे खरीदे।
Next video का नोटिफिकेशन अपने फोन एंड ईमेल में पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को एनेबल करें। This is a new channel और ये चैनल तभी ग्रो करेगा जब आप सब मिलके सपोर्ट करोगे। So please support this channel, please support this video. आपका एक लाइक मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे और भी वीडियोस बनाने में। Thank you for watching this video.